जी शेक, शेक की दो हजीसे हैं, उसमें पहला अधिस हजरत सुलेलाहु अलाहिए वसलेम का हुकम है न शेक की आउरतों को मस्जिद से ना रखो आने के लिए, तो फिर एक और हदिस है शेक, हमने आशा बोलती है कि अगर वो आजके जमाने में जिन्दा होकर आजकल की आउरत वो तो मस्जिद साहने से रोकते हैं, तो ये दो दूसरे आते हैं, इसको पकड़के हनफी हजरत मस्जिद साहने से रोकते हैं शेक, तो उनको मैंने पूछा, तो आप पहली अधिस को क्यों ने ले रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि तो आप हम्मिया आशाक की अधिस को छोड़ किया. अब्ध के नबी स्यलसमें ने एक से ज्यादा हदीसों में फरमाया कि ला उत्मनई मां अमा अलाहि मसाजिद लाहि इसी तरह के कई अल्फाद हैं कि अपनी औरतों को मस्जिदों में आने से न रोको. एक नहीं कई हदीसे हैं और सबसही रिवायते हैं दूसरी तरफ एक हदीस है आईशा रदियल्लाहुतालाना कहती है कि अभी औरतों के जो हाला थो गए हैं अगर अल्लाह के नभी सलस्वाशलम इन्हें देखते तो मस्जिद में आने से मना कर देते वो बेपर्दगी वGरेरा की तरफ जो है इसारा कर रही है आईशा। तो इसका जवाब देने से पहले पहला सवाल मेरा यह है कि आईशा रदियल्लाहुतालाना ने जो ये बात कही क्या इसको हदीस कहते हैं भाई हदीस तो वो है जो अल्ला के नभी अल्ला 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 अल का कॉल है, उनकी राए है, उनका ख्याल है, वो ऐसा प्रे रही है, कि अविखना हम में धरीत हैं, यह हलात देखते तो आप ऐसा ऐसा करतें, तो क्या जरूरी है कि आशा r. अन्हां का जो ख्याल है नभी उसा ही करतें, क्या ऐसा जडूरी है, यह एक बार, दूसरी बात, उस जमाना ऐसा आएगा जिसमें बेपर्दगी आम होगी अल्ला के नबी साथ ने कहा निसा उन कासियात उन आरियात उन माईलात उन मुमीलात उन लंबी हदीश है कि इस तरह की औरतें आएंगी जो कपड़ा पहनने के बावजूद बरहना होंगी बेपर्दगी का मुझाहरा करे इसका मतलब ये कि अल्ला के नबी सालमस्लिक्त wild क्याना बता इसका मतलब ये कि और आएगा जिसमें बेपर्दगी ऐसे यसे आएगी तो गोया कि अल्लाह के नभी साल स्वाश्व को पता था ये तो जब पता था तो अल्लाह के नभी साल स्वाश्व को पता था तो अल्लाह के नभी साल स्वाश्व को ये मालूम होने के बावजूद की बेपर्दगी का दौर आएगा लेकिन उस दौर में भी पर्दे के साथ औरत मस्जिद जाएगी पर्दा तो जरूरी है उसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं है लेकिन उसकी वज़े से मुतलग तोर से तमाम अउरतों को मस्जिद से रोग ड़ाएगा और आईशा रजियल्लाव ताला नहां ने जो कहा कि क्या आईशा रदियल्लाव ताला नहां के ऐसा कहने के बाद क्या सहाबे कराम ने इस पर अमल किया कि अपनी औरतों को मस्जिद जाने से रोग दिया अमर जम इस मस्ज़े पर गुटबू करते हुए एक दि मैंने जिक्र किया था عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہو کا वाकिया कि उनकी अहलिया मस्जिद जाती थी उन्होंने कहा कि तुम्हें मालूम है कि मैं क्या पसंद करता हूँ तो उन्होंने कहा वाल्ला मैं मस्जिद जाने से उस वक्त तक नहीं रुकूंगी जब तक आप मुझे रोक नहीं देंगे सहाबे कराम ने रोक दिया बिल्कूल नहीं क्योंकि अल्ला के नभी सासर्ण ने ऐसा नहीं का आईशा रजियाल्ला अन्हा कि कौल को ज़्यादा से ज़्यादा हम इस बात पर महमूल कर सकते हैं कि उन्होंने जो हालात देखे उस हालात पर एक उनका अपना तबसरा था उसको शरीयत का दर्जा हासिल नहीं है और एक और आप बात याद रखें जो मनसूप की बात करते हैं ये सरासर शरीयत के असूल से लाइल्मी का नतीजा है नभी सल्लाव सलम की वफात के बाद कोई चीज मनसूप नहीं होती है अगर कोई ऐसा आकीदा रखता है तो नवबिल्ला ये कुफर है जब नभी सल्लाव सल्लम की वफात हो गई शरीयत मुकमल हो चुका वफात से पहले और शरीयत मुकमल होने के बाद कोई चीज मनसूप नहीं होती है जितनी चीजें थावित होगई हूं वो सब फ़क्म है कोई मनसूख नहीं है तो ऐसी बात कौन कर सकता है फकत इसलिए इमान साब का बचाव करने के लिए अपने मजभब का बचाव करने के लिए अल्लाह के नवी साहथं की दस्यों हदीसों को ऐसे छोड़ दो अजिते आएशा रजिया आएशा रजिया लगाति है अन्रे इसक ने उन्यार रजिया है उन्यार आएशा रजा रजिया है अन्रेर ने बात एउसमे